हेलो मेरे सभी प्यारे दोस्तों, आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के लिए लगातार lab Assistant यानी प्रयोगशाला सहायक की जो vacancy आने वाली है उसके लिए physics and chemistry and rajasthan GK की लगातार क्लासेस लेकर के आ रहा हूं। और आप सभी लोगों को बता दूं दोस्तों, ये क्लासेस जो है 2nd Grade से अगर कोई साइंस की प्रिपरेशन कर रहा है तो उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है, तो उन साथियों तक भी आप जरूर ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा। आप सभी लोगों के साथ में दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आज हम बात करने वाले हैं प्रकाशिकी यानी optics के अंदर जो है आपके विवर्तन के अंदर फ्रॉनहोफर, मैंने आपको बताया था फ्रॉनहोफर का जो विवर्तन और एक होता है फ्रेनेल का विवर्तन। उसके बाद में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सिंगल स्लिट से जो है फ्रॉनहोफर का जो विवर्तन है वो किस प्रकार से होगा और उसका जो उन्होंने प्रयोग दिया है वो किस प्रकार से हमारे लिए उपयोगी है और उससे कैसे कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, इन सभी क्वेश्चंस के बारे में हम इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिएगा। चलिए दोस्तों, चलिए आज की शुरुआत करते हैं क्लास के माध्यम से। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं एकल झिर्री के कारण फ्रॉनहोफर विवर्तन या Fraunhofer diffraction due to single slit. ठीक है, चलिए तो आप टॉपिक डालिएगा दोस्तों, एकल झिर्री के कारण, एकल झिर्री के कारण फ्रॉनहोफर विवर्तन, एकल झिर्री के कारण फ्रॉनहोफर विवर्तन। अब दोस्तों इसके अंदर अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है कि सबसे पहले हम जो है यहाँ एक डायग्राम बना लेते हैं ताकि इस डायग्राम के माध्यम से हम समझ पाएंगे कि ये जो एकल स्लिट का मतलब क्या होता है और फ्रॉनहोफर ने जो है एकल स्लिट का ये क्या उपयोग करके कैसे इन्होंने इसके बारे में कुछ निष्कर्ष दिए थे। ठीक है, तो ये डायग्राम आप लोगों को बनाना आना चाहिए, आप बना लीजिए इस डायग्राम को। और यहाँ से हम सपोज करिए ये तीन रेज निकालेंगे, ये एक, ये दो और ये तीसरी रे। ठीक है, जो कि इस प्रकार से रेज बाहर जा रही है और ये जो है इसको आप मान लीजिए सी पॉइंट है। ठीक, और इनके बीच में ये दो पॉइंट आप दे दीजिए और इस सिरे को आप मान लीजिए ए, इस मिडल वाले को आप मान लेंगे एम और इस कॉर्नर वाले को आप मान लेंगे बी। ठीक, यहाँ से आपकी ये सोर्स के माध्यम से आपका यहाँ जो है रेज आ रही है। कहाँ से आ रही है? ये एस सोर्स है जहाँ से ये रेज आ रही है डेवलप होकर के। और एक हम ले लेते हैं थीटा एंगल के ऊपर यहाँ पर, पॉइंट। कितने एंगल पर? थीटा एंगल के ऊपर। समझ में आ गई बात? ठीक है, ये देखिए, तो ये हो गया एंगल थीटा, ये हो गया एंगल थीटा और ये हो गया एंगल थीटा। ठीक है, चलिए, और इन सबको हम जो है मिला देंगे। ये मिला दिया। अब ये सभी सपोज करिए किसी एक पॉइंट P के ऊपर मिल रहे हैं। ये क्या है? पॉइंट P है, ये पॉइंट है आपका C, ये पॉइंट है आपका B, ये पॉइंट है आपका M, ये पॉइंट है आपका A। समझ में आ गई बात? क्लियर है आप लोगों के लिए? चलिए अब दोस्तों इसके अंदर इन्होंने क्या करा फ्रॉनहोफर जी ने कि आपका एक है लाइट का सोर्स S, वहां से रेज डेवलप हुई और इन्होंने एक जो है ऐसी स्लीट ले रखी थी। क्या ले रखी थी? पतली स्लीट ले रखी थी और उस स्लीट से जो है प्रकाश की, यानी कि आपकी जो लाइट की रेज है, प्रकाश की किरण जो है वो उत्पन्न होकर के आ करके यहाँ टकराती है। ठीक, टकराने के लिए इन्होंने जो बीच में है एक इतना सा गैप रखा है। क्या रखा है? गैप रखा है। और इस गैप को ही हम क्या कह रहे हैं? झिर्री कह रहे हैं। तो ये जो झिर्री है इसकी चौड़ाई मान लो कितनी है? ए चौड़ाई है। इस झिर्री की चौड़ाई कितनी है? ए है। ठीक है, अब देखिए हमने जैसे ही यहाँ ए चौड़ाई की झिर्री मानी, यहाँ से प्रकाश आ रहा है, तो क्या होगा कि ये प्रकाश जो है मध्य में जहाँ सी बिंदु है वहाँ तो प्रकाश होगा अधिकतम, बाकी इसके जो साइड में है धीरे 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 प्रकाश कम होता जाता है। ऐसा जो है इन्होंने ये कहा था फ्रॉनहोफर जी ने, और इसे ही कहा जाता है फ्रॉनहोफर विवर्तन। समझ में आ गई बात? तो आप जो है सबसे पहले इसको लिख लीजिए थ्योरी रूप में, फिर हम इसका फॉर्मूला वगैरह डेराइव करते हैं। तो आप लिखिए, जब प्रकाश के तरंग दैर्ध्य, जब प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की कोटि पतली स्लिट, पतली स्लिट को एक वर्णी, एक वर्णी मतलब एक ही कलर की लाइट होनी चाहिए, समझ में आ गई बात? एक वर्णी, एक वर्णी स्रोत से प्रकाशित, एक वर्णी स्रोत से प्रकाशित करते हैं, करते हैं तो एक चौड़ा पैटर्न प्राप्त होता है, एक चौड़ा पैटर्न प्राप्त होता है जिसके, जिसके मध्य में दीप्त क्षेत्रों एवं दोनों और क्रमागत दीप्त, क्रमागत दीप्त एवं अदीप्त क्षेत्र होते हैं, जिनकी, जिनकी तीव्रता कम होती जाती है, तीव्रता कम होती जाती है। यह प्रतिरूप, प्रतिरूप फ्रॉनहोफर, फ्रॉनहोफर विवर्तन है। ठीक है, तो फ्रॉनहोफर विवर्तन क्या है बेसिकली देखो इस डायग्राम के माध्यम से आप समझोगे तो यहाँ से जो ये प्रकाश का स्रोत है, ये कैसा प्रकाश का स्रोत है, एक वर्णी प्रकाश का स्रोत है। और ये एक हमारे पतली स्लीट ली है जिसके मध्य में ए चौड़ाई की एक झिर्री है जहां से प्रकाश आया और फिर इससे जो एक प्रतिरूप हमें प्राप्त हो रहा है कि मध्य का भाग तो होता है दीप्त और उसके क्रमागत दोनों ओर जो है फिर धीरे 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 क्या हो रहा है, अदीप्त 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 और दीप्त, ऐसा क्षेत्र प्राप्त होता है अल्टरनेट रूप में। और उससे भी धीरे धीरे क्या होती है, तीव्रता भी, इसकी इंटेंसिटी भी जो है कम होती है। ये जो प्रतिरूप बनेगा इस प्रतिरूप को इन्होंने फ्रॉनहोफर विवर्तन कहा है। समझ में आ गई बात। अब हमने ये तो लिख लिया फ्रॉनहोफर विवर्तन है क्या, और हमने ये भी समझ लिया कि इसके अंदर जो है क्रमागत क्या होगा दोस्तों, मध्य वाला भाग तो ज़्यादा चमकेगा, बाकी क्रमागत भाग जो है वो क्या होता जाएगा, अरे कम इंटेंसिटी वाला बनता जाएगा। और एक बार दीप्त प्राप्त होगा, एक बार अदीप्त, यानी कि एक बार आपको लाइटिंग प्राप्त होगी, मतलब इसका पैटर्न जो है वो इस प्रकार से होगा। देखो कि यहाँ वाला भाग लगभग जो बीच वाला भाग है ये तो पूरा का पूरा ऐसे डार्क होगा, एकदम यूं मस्त है, एकदम पीला पीला लाइट होगी सबसे ज़्यादा, ठीक है, ऐसे ये ऐसे लाइटिंग प्राप्त हो जाएगी आपको, समझ में आ रही है बात? ये ऐसे पूरा का पूरा डार्क एकदम, ये मिड वाला भाग जो सी बिंदु है उसके आसपास वाला भाग तो एकदम ऐसा डार्क होगा। और इसके जो बाद में भाग है देखो ये तो पूरा डार्क हो जाएगा, एकदम पीला मस्त, एकदम पीला पीला हो जाएगा जैसे सरसों चमक रही हो, ठीक है। बाद में इधर क्या होगा कि इधर ब्लैक होगा, फिर इधर वापस थोड़ी सी ऐसे इंटेंसिटी वाला प्राप्त होगा, फिर वापस ब्लैक होगा, फिर वापस इंटेंसिटी होगी, वापस ब्लैक होगा, वापस इंटेंसिटी होगी, ऐसे यहाँ भी यही चलेगा, ब्लैक फिर इंटेंसिटी, फिर ऐसे वापस से इंटेंसिटी, फिर वापस ब्लैक, फिर इंटेंसिटी। ये पैटर्न जो है इसमें बनता है, इसे कहा जाता है फ्रॉनहोफर विवर्तन। समझ में आ गई बात? ठीक है, क्लियर है। तो ये पूरा हमने जो है लिख दिया। अब मैं आपको जो है डायरेक्ट इसके अंदर क्या बता रहा हूँ, कुछ फॉर्मूले बता रहा हूँ। तो आप लिखेंगे कि प्रथम, प्रथम निम्निष्ठ, प्रथम निम्निष्ठ का मतलब है पहला जो अदीप्त होगा वो कहाँ मिलेगा हमें, ठीक है, न्यूनतम तीव्रता, पहला, पहला वो बिंदु जहां न्यूनतम तीव्रता हमें प्राप्त होगी तो वो हो जाएगा कौन सा, प्रथम निम्नतम बिंदु। तो प्रथम निम्नतम बिंदु क्या होगा और उसका पथांतर क्या लिखवा रहा हूं, पथांतर यानी कि उसके मार्ग में अंतर कितना होगा। तो प्रथम निम्निष्ठ बिंदु का पथांतर कितना होगा, ए साइन थीटा बराबर में लैम्डा, ठीक है, क्या होगा, ए साइन थीटा बराबर में लैम्डा। अब ये जो लैम्डा है ये क्या है, तो ये लैम्डा है हमारे ए और बी के मध्य का क्या है, पथांतर है, ठीक है। अरे क्या है ये जो है लैम्डा क्या है, ए व बी सिरो के मध्य पथांतर, ठीक है। अब ये कहीं पर मैंने आपको लैम्डा लिखवा दिया, लेकिन ये लैम्डा की जगह कोई और भी किसी भी टर्म में दे सकता है, एस क्यू वाई जेड उनकी मर्जी होगी वैसे देंगे। तो प्रथम निम्नस्तन बिंदु का पथांतर होगा ए साइन थीटा बराबर लैम्डा, यानी कि हम ये कहेंगे साइन थीटा बराबर हो जाएगा लैम्डा अपॉन में ए। समझ में आ गई बात। अब इसको जो है ये तो हमने लिख दिया, प्रथम क्या लिखा है, निम्नस्तम बिंदु, यानी कि सबसे कम तीव्रता वाला पहला बिंदु यहां मिलेगा, ठीक। अब दूसरा अगर निम-, आपको निम्निष्ठ पूछा जाएगा, यानी कि आप लिखेंगे सेकंड निम्निष्ठ, तो सेकंड निम्निष्ठ जो होगा वो होगा आपका ए साइन थीटा बराबर में एन, सॉरी एन नहीं सेकंड बोल दिया है तो हम कहेंगे टू लैम्डा, ठीक है। ऐसे ही एन के लिए अगर पूछा जाए तो आप लिख लीजिए कि किसी निम्निष्ठ बिंदु के लिए पथांतर, किसी निम्निष्ठ बिंदु के लिए के लिए पथांतर, किसी भी निम्निष्ठ बिंदु के पथांतर जो है वो कैसा होगा, तो वो इस फॉर्म में ही होगा, ए साइन थीटा बराबर एन लैम्डा। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सर यहाँ से क्वेश्चन कैसा बनता है, तो दोस्तों यहाँ से सीधा क्वेश्चन ऐसा ही बनेगा कि आपको प्रकाश का जो है, देखो पहले क्या दे देंगे वो कि आपका जो स्लिट है उन दोनों के मध्य का पथांतर इतना है, ठीक है, आपके जो लाइट है उसकी डेंसिटी जो उसकी तीव्रता है या तरंग दैर्ध्य है वो दे दी गई है। आपको सीधा पूछ लेंगे बताओ कितना अंतर होगा, या फिर आपसे ये पूछ लेंगे कितना उन दोनों बिंदुओं के मध्य दूरी कितनी है। ऐसा मतलब जो है डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेंगे, मैं आपको क्वेश्चन भी करवाऊंगा तो और अच्छे से क्लियर आपका हो जाएगा, ठीक है, टेंशन नहीं लेना है। ये तो हो गया किसी बिंदु के लिए, कोई भी बिंदु जो निम्निष्ठ है उसके लिए पथांतर। अब आप लिखेंगे कि किसी उच्छिष्ट, किसकी, कोई भी मैक्सिमम इंटेंसिटी वाले पॉइंट के लिए, तो किसी उच्छिष्ट बिंदु के लिए के लिए पथांतर, किसी भी उच्छिष्ट बिंदु के लिए पथांतर कितना होगा, तो उसके लिए हो जाएगा ए साइन थीटा बराबर two n plus one into lambda upon में टू, कितना हो जाएगा A sine theta is equal to two n plus one lambda upon में टू। समझ में आ गई बात? ये किसी उच्छिष्ट बिंदु के लिए पथांतर होगा। अब उच्छिष्ट और निम्निष्ट ये किसकी बात कर रहा है, तो डायग्राम में देखो भाई, अगर आपसे ये जो बिंदु है जहां हमने बोला कि इसकी इंटेंसिटी कुछ ना कुछ होगी, तो ये हमारा कहलाएगा उच्छिष्ट बिंदु। क्या कहलाएगा? उच्छिष्ट बिंदु। ये जो है इनके मध्य, दो उच्छिष्टों के मध्य एक निम्निष्ठ होगा, या फिर हम ये कह सकते हैं कि दो निम्निष्ठों के मध्य एक उच्छिष्ट होगा। तो जो ये हम उच्छिष्ट और निम्निष्ठ लिख रहे हैं, इन्हीं के पथांतर का जो है हम यहाँ फॉर्मूला लिख रहे हैं कि निम्निष्ठ बिंदु के लिए पथांतर कितना होगा, ए साइन थीटा बराबर एन लैम्डा, और किसी भी उच्छिष्ट बिंदु के लिए पथांतर कितना होगा, तो ए साइन थीटा बराबर two n plus one lambda by two. समझ में आ गई बात? ठीक है, तो यहां से आपको जो जो दे रखा होगा उससे आप क्या निकाल सकते हैं, अरे क्या निकाल सकते हैं भाई, ए दे रखा है तो साइन थीटा निकाल लोगे, एन लैम्डा दे दे तो ठीक। और एक बात याद रखनी है कि किसी भी निम्निष्ठ की तीव्रता जो है वो शून्य हो ऐसा जरूरी नहीं है, वो एक अल्प मान होता है, मिनिमम वैल्यू होती है। इसका मतलब ये नहीं है कि उसकी जो वैल्यू है वो जीरो होगी, ये ध्यान रखना थोड़ा सा। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप लोगों के लिए? चलिए अब आप लोग दोस्तों इनकी इंटेंसिटी का भी एक फॉर्मूला लिख लीजिए। तो इंटेंसिटी यानी कि तीव्रता, किसकी बात कर रहा है, इनकी तीव्रता कितनी होगी। भाई देखो कि इस पहले बिंदु की तीव्रता कितनी है, फिर इसकी कितनी है, फिर इसकी कितनी है। अब तीव्रता लगातार कम होती जाती है ना, इसलिए जो तीव्रता अगर आपसे पूछी जाएगी तो आप लिखेंगे तीव्रता यानी कि इंटेंसिटी यानी आई, और आई बराबर हो जाएगी आपके क्या दोस्तों, I E multiply with sine alpha upon में अल्फा। अब चाहे साइन अल्फा अपॉन अल्फा लिखें, चाहे थीटा अपॉन थीटा लिखें, ठीक है। अब सर ये अल्फा और थीटा है क्या आखिर में? अरे भाई अल्फा और थीटा कोई बड़ी चीज़ नहीं है, कोई बड़ी तोप नहीं है, केवल जो है आपके क्या है ये तो, ये तो एंगलों की बात है। अब ये कौन से एंगल है मैं अभी आपको समझा देता हूँ, टेंशन का ही को ले रहे हो भाई, मैं समझाने के लिए तो हूँ। अभी केवल आप इतना याद रखिए कि इंटेंसिटी जो है वो इस ऑर्डर में होगी, किसी भी पॉइंट पे ऊपर पूछी जा रही है तो I E sine alpha upon alpha का होल स्क्वायर। समझ में आ गई बात, ठीक है। यहाँ तक की बातें क्लियर है ना आप लोगों के लिए। तो अब मैं जो है आप लोगों को इससे आगे समझा देता हूँ कि ये आई ई है जो कैसे निकालेंगे और साइन अल्फा अपॉन अल्फा जो है यहाँ पर अल्फा क्या है, ठीक है। तो दोस्तों जो आपका आई ई होता है, ये आई ई जो है ये आपकी मैक्सिमम इंटेंसिटी है। क्या है? मैक्सिमम इंटेन इंटेंसिटी, ठीक है। और मैक्सिमम इंटेंसिटी यानी कि अधिकतम तीव्रता है, अधिकतम तीव्रता, ठीक, समझ में आ गई बात, क्या है? अधिकतम तीव्रता है। और ये अधिकतम तीव्रता आपको कब मिलेगी? ये तब मिलती है जब आपके पास में थीटा बराबर जीरो होगा। समझ में आ गई बात, ठीक। अब सर ये जो अल्फा है ये क्या है? तो अल्फा जो होता है वो अल्फा होता है आप लोगों का पाई अपॉन लैम्डा गुना ए गुना साइन थीटा। समझ में आ गई बात। तो आई ई क्या है ये भी समझ में आ चुका होगा और अल्फा क्या है ये भी समझ में आ चुका होगा। अल्फा क्या है? Pi upon lambda A sine theta. और आई ई क्या है? जब आपका साइन थीटा जी जो सॉरी थीटा एंगल जो बन रहा है ना, ये पीछे देखो ये वाला, ये थीटा एंगल जो है ये जीरो जब होगा तब आपकी जो इंटेंसिटी आपको मिलेगी वो होगी आई ई मैक्सिमम इंटेंसिटी जो होगी। और अल्फा की वैल्यू क्या होती है? तो pi upon lambda A sine theta, जिसमें आपको ए जो है वो क्या है, ए और बी यानी कि जो स्लीट के दो पॉइंट है, कॉर्नर पॉइंट है ए एंड बी, उन दोनों का पाथ डिफरेंस पथांतर कितना है उसे कहते हैं हम ए। साइन थीटा यानी कि एंगल कितना है और पाई आपको पता ही है, और लैम्डा यानी कि उसकी जो है क्या है दोस्तों, ये लैम्डा क्या होती है, तरंग दैर्ध्य है, वेव लेंथ है। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप लोगों के लिए सब कुछ, ठीक है।
और यहाँ पर जो है देखो किसी भी, अब ये पेज ही केवल आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है सबसे ज़्यादा। इसमें वापस से बोलेंगे मेरे साथ कि किसी भी बिंदु को अगर निम्निष्ठ है वो तो उसका पथांतर कितना होगा, ए साइन थीटा बराबर एन लैम्डा। और किसी भी उच्चिष्ट बिंदु के लिए अगर पथांतर पूछा जाएगा तो वो क्या होगा, ए साइन थीटा बराबर two n plus one lambda upon में टू। तीव्रता जो है इंटेंसिटी, वो अगर किसी भी पॉइंट के ऊपर पूछी जा रही है तो वो क्या होगी, I E sine alpha upon alpha का होल स्क्वायर, जहां आई ई क्या है तो मैक्सिमम इंटेंसिटी यानी अधिकतम तीव्रता, जिसे हम कहते हैं थीटा बराबर जीरो पर मिलने वाली इंटेंसिटी। अल्फा क्या है तो pi upon lambda A sine theta. ये था आप लोगों का क्या दोस्तों, ये था एकल झिल्ली के कारण फ्रॉनहोफर विवर्तन। और इससे जो है दोस्तों कई बार क्वेश्चन आप लोगों से पूछे गए हैं और इससे भी आपके जो है क्वेश्चन आने वाला है। अलग-अलग जो एग्जाम हुए हैं, चाहे जहां फिजिक्स आती है, ठीक है, मैं सिर्फ lab Assistant की बात नहीं कर रहा हूं, जहां जहां फिजिक्स आती है वहां इससे रिलेटेड कुछ न कुछ क्वेश्चन पूछा ही जाता है। अब हम जो है दोस्तों एक आपकी आरबीएससी की बुक का एक क्वेश्चन है जिसे हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए तो आप क्वेश्चन लिखिएगा दोस्तों, ताकि आप लोगों के ये कॉन्सेप्ट भी समझ में आ जाए कि बात किसकी हो रही है, आखिर में ये है क्या। तो आप लिखेंगे क्वेश्चन, एकल स्लिट विवर्तन, एकल स्लिट विवर्तन में द्वितीय, यानी मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं सेकंड कोटि, सेकंड कोटि की चमकीली, सेकंड कोटि की चमकीली फ्रिंज, चमकीली फ्रिंज केंद्रीय, केंद्रीय उच्छिष्ट यानी सेंट्रल मैक्सिमम के केंद्र से, के केंद्र से 1.44 मिलीमीटर यानी एम एम दूरी पर है, ठीक है। पर्दा 0.80 एम एम चौड़ाई की स्लिट से 80 सेंटीमीटर दूर है। कितनी दूर है? 80 सेंटीमीटर दूर है। एक वर्णी, एक वर्णी आपतित प्रकाश, आपतित प्रकाश मानते हुए तरंग दैर्ध्य की गणना करो। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, पहले हम क्वेश्चन को समझेंगे तो हमें अच्छे से ये सब चीज़ जो है समझ में आ जाएगी। ठीक है, ये क्वेश्चन कह रहा है कि एक एकल स्लिट विवर्तन है, यानी जो फ्रॉनहोफर का सिंगल स्लिट डिफ्रैक्शन है उसी की बात कर रहा है। प्रतिरूप में द्वितीय कोटि की चमकीली फ्रिंज, यानी कि पहली कोटि, देखो भाई प्रथम डिग्री की यानी सबसे ज्यादा चमकीली, फिर दूसरी चमकीली, तो दूसरी चमकीली कब मिलेगी? देखो भाई, अरे देखो ये बात कर रहा है इस चमकीली की बात नहीं करके, देखो ये तो हो गई मैक्सिमम चमकीली, फिर दूसरा आपको निम्निश मिला, फिर तीसरा, तो इसकी बात कर रहा है इस, यानी कि हम कह सकते हैं द्वितीयक उच्चक की बात कर रहा है या द्वितीयक उच्चिष्ट की बात कर रहा है। तो केंद्रीय उच्चिष्ट के केंद्र से 1.4 mm दूरी पर है, यानी कि ये देखो ये कहना चाहता है कि आपका जो ये एम बिंदु है और यानी कि ये जो आपकी है इसकी और जो द्वितीयक उच्चिष्ट है इन दोनों की दूरी जो है आपको दे रखी है। क्या दे रखी है? ये दूरी आपको दे रखी है, इसलिए मैंने डायग्राम बनवाया था। समझ में आ गई बात? तो ये क्या कह रहा है, देखो तीन रेज थी ना, पहली रेज, ये दूसरी रेज, ये तीसरी रेज, मैक्सिमम मिल रहा था यहाँ, और यहाँ फिर डार्क होगा, फिर यहाँ वापस से मैक्सिमम, तो ये सेकंड है और ये है हमारी फर्स्ट। तो सेकंड और फर्स्ट के बीच में जो डिस्टेंस है वो है कितनी, 1.4 mm। पर्दा जो है वो 0.80 mm चौड़ाई की स्लिट से 80 सेंटीमीटर दूर है। तो जो हमारी स्लिट है वो यहाँ रखी हुई है, ठीक है, ये ऐसे रखी हुई होगी, ये ऐसे स्लिट रखी हुई है, ठीक। इससे जो है पर्दा कितनी दूर है, अरे पर्दा कितनी दूर है, 80 सेंटीमीटर। कितना दूर है, 80 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये जो हमें मिल रहा है ये 80 सेंटीमीटर की दूरी पर ही मिल रहा होगा। अरे भाई आपको ये प्रकाश कहाँ दिखाई देगा, ये पूरा पैटर्न तो पर्दे पर ही दिखाई देगा ना, तो वो 80 सेंटीमीटर दूर है। अब एक वर्णी आपतित मानना, आपको जो प्रकाश आ रहा है वो एक वर्ण का यानी एक रंगीन ही मानना है। तो तरंग दैर्ध्य की गणना कीजिए, ये ये कहना चाहता है। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप लोगों के लिए? चलिए तो अब जो है हम इस क्वेश्चन को करते हैं सॉल्व। तो अब देखिए दोस्तों, हमारे पास क्या फॉर्मूला था भाई, ये उच्चिष्ट की बात कर रहा है, तो उच्चिष्ट के लिए क्या फॉर्मूला है, किसी भी उच्चिष्ट बिंदु के लिए पथांतर कितना होना चाहिए, ए साइन थीटा बराबर two n plus one lambda upon में टू, ठीक है। तो हम यहाँ पुट कर देंगे पहले तो ए साइन थीटा बराबर टू एन प्लस वन गुणा लैम्डा अपॉन में टू, क्लियर है। अब एन जो है वो कितना होगा, तो द्वितीयक की बात कर रहा है ना, किसकी बात करिए, देखो सेकंड कोटि के चमकीली फ्रिंज की, तो जिसकी भी बात कर रहा हो, यानी द्वितीय की बात कर रहा है, तृतीय की बात कर रहा है, प्रथम की बात कर रहा है, वही एन आ जाएगा। तो एन बराबर हो जाएगा देखो टू, ठीक, लैम्डा यानी तरंग दैर्ध्य, तो लैम्डा तो हमें निकालना ही है भाई साहब, ठीक है, चलो ये तो हमें निकालना ही है। फिर ए, ए क्या होता है दोस्तों, अरे जो इनके बीच की डिस्टेंस है ये, यही तो होती है ए। तो ये तो कितनी चौड़ाई है देखो, पर्दा zero point eighty M M चौड़ाई की स्लिट, तो चौड़ाई कितनी है ए, zero point eight zero M M. तो एम एम को मीटर में बदलने के लिए हम क्या कर देंगे दोस्तों, इसका मल्टीप्लाई कर देंगे टेन की पावर माइनस फोर, तो ये हो जाएगा मीटर, ठीक। ए आ गया, फिर देखो एन आ चुका है, ए आ चुका है, सब कुछ आ गया। अब सर साइन थीटा कैसे निकालूं, साइन थीटा तो दिया ही नहीं। अरे बेटा साइन थीटा दिया है, देख कैसे निकलेगा। मैंने क्या बोला था, ये जो बिंदु होता है देखो इधर, ये थोड़ा सा अपना कॉन्सेप्ट यूज होना चाहिए। देखो इधर क्या था भाई, साइन थीटा, ये डिस्टेंस क्या इसको रिप्रेजेंट नहीं करिए, इस पी बिंदु की इससे डिस्टेंस, तो ये एक ट्रायंगल बनेगा या नहीं, यहां बनाकर देखो, अरे इधर देखो, इस बिंदु से इसको मिलाएंगे तो ये डिस्टेंस है हमारे पास 1.4 mm और ये डी हमारे पास कितना है 80 सेंटीमीटर, और यहाँ कितना होगा ये थीटा, तो साइन थीटा बराबर क्या होता है, अरे बोलिए क्या होता है, लंब बटे, अरे भाई साहब क्या होता है, जल्दी बोलिए, जल्दी बोलिए, जल्दी बोलिए, क्या होता है, लंब बटे कर्ण, लाल कक्का पड़ा होगा इतना। तो यहां पर ये कितना हो जाएगा दोस्तों हमारा साइन थीटा बराबर में लंब की तरह कौन काम करेगा इसके लिए, ये जो कि क्या है हमारा वाई टू, ठीक है, ये हो गया वाई टू अपॉन में क्या आ जाएगा दोस्तों हमारे पास में ये 80, तो ये हम पुट कर देंगे डी, एक सेकेंड रुकिएगा, इधर हो जाएगा ये कितना डी, ठीक है। तो डी जो है ये क्या है 80 सेंटीमीटर है हमारे पास में ऑलरेडी, तो हम यहाँ पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा ये हमारा वाई टू, वाई टू कितना है, अरे भाई ये डिस्टेंस कितनी है वाई, देखो वाई वन का मतलब है कि आपका इस केंद्र से कितने ऊपर बिंदु है, तो वाई डिस्टेंस वो रिप्रेजेंट करता है, तो वाई टू कितना हो जाएगा दूसरे बिंदु पर 1.4 कितना हो जाएगा, 1.4 एम एम है, तो इसको मैं कन्वर्ट करूंगा मीटर में, तो इसको मैं लिख दूंगा टे-, 1.4 टेन की पावर माइनस थ्री अपॉन में डी। डी कितना है 80 सेंटीमीटर, यानी कि 0.8 मीटर। इसको करूंगा मैं सॉल्व। जैसे ही इसको सॉल्व करेंगे, अब ये वैल्यू हमारे पास साइन थीटा की आ चुकी है, तो हम यहाँ पुट कर देंगे, तो ये हो जाएगा हमारा क्या, अरे लैम्डा बराबर ऊपर से मैं लिख दूंगा क्या दोस्तों, ऊपर वाले इस फॉर्मूले से मैं लिख दूंगा लैम्डा बराबर टू ए, फिर साइन थीटा बराबर वाई टू अपॉन डी, तो ये साइन थीटा यानी वाई टू अपॉन में आ जाएगा डी गुणा क्या हो जाएगा, अरे भाई देखो लैम्डा की वैल्यू निकालनी है, टू इधर चला गया, इधर नीचे आ जाएगा हमारा क्या टू एन प्लस वन, ठीक है। इसके अंदर जैसे ही वैल्यू पुट करोगे तो इसको मैं थोड़ा सा आगे सॉल्व कर देता हूँ, तो हो जाएगा लैम्डा बराबर क्या हो जाएगा टू मल्टीप्लाई लैम वाई टू यानी कि वन पॉइंट फोर इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मल्टीप्लाई आपके पास ए की वैल्यू कितनी आ रही है एट मल्टीप्लाई टेन की पावर माइनस फोर, ठीक है, अपॉन में क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा फाइव इंटू पॉइंट एट, ठीक है। और इसको जब आप देखिए काटा पाटी मचाएंगे तो हमारे पास में ये चला जाएगा ऊपर टेन, तो ये एट से एट उड़ गया, ठीक है। इधर ये नीचे आ जाएगा वापस से एक टेन, तो ये टेन से टेन उड़ जाएगा, ठीक है। फिर ऊपर कितना हो जाएगा पाँच चौक अट्ठाईस, ठीक है, अपॉन में हो जाएगा फाइव मल्टीप्लाई टेन की पावर माइनस थ्री, टेन की पावर माइनस फोर, टेन की पावर माइनस सेवन। आप इसका करेंगे मल्टीप्लाई, डिवाइड करेंगे तो पाँच पचास पच्चीस, पाँच चंक तीस इंटू टेन की पावर माइनस कितना बन जाएगा सेवन, ठीक है, जिसको हम लिख सकते हैं five sixty M M millimetre. तो ये हो गई हमारे जो प्रकाश था उसकी तरंग दैर्ध्य। समझ में आ गई बात। तो आपको ये याद रखना है कि एक तो ए साइन थीटा मैक्सिमम की बात कर रहा है तो ए साइन थीटा बराबर two N plus one lambda upon two, ये तो क्या होता है पथांतर होता है, ठीक है, ये याद रखेंगे। साथ ही साथ साइन थीटा बराबर याद रखेंगे कि पर्दे के और स्लिट के बीच की दूरी क्या है और उस केंद्र जहां पर मैक्सिमम इंटेंसिटी होगी उससे जिस बिंदु पर आपसे पूछी जा रही है आपकी इंटेंसिटी या आपका जो भी पूछा जा रहा है तरंग दैर्ध्य वगैरह जिस भी बिंदु की बात कर रहा है उन दोनों के मध्य की दूरी कितनी है उसका रेशियो जो है वो होगा साइन थीटा। समझ में आ गई बात। तो आपका आंसर आ चुका है। तरंग दैर्ध्य कितनी आ गई है दोस्तों इस एक वर्णी प्रकाश की, इसकी आ गई है 560 mm, ठीक है। तो इसी के साथ में दोस्तों मुझे लगता है आप लोगों को फ्रॉनहोफर का जो डिफ्रैक्शन है बाय वन सिंगल स्लिट या फिर बाय अ सिंगल स्लिट जो होगा वो समझ में आ चुका है। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। Love you all of you, bye bye.